श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको विजयदशमी के दिन शमी वृक्ष की पूजा कैसे करें, विजयदशमी के दिन शमी वृक्ष की पूजा का क्या महत्व होता है, इन सभी की जानकारी आज की इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के साथ शेयर करूंगी। शास्त्रों के अनुसार विजयदशमी के दिन जिस तरह नीलकंठ देखना शुभ माना जाता है, उसी तरह इस दिन शमी वृक्ष की पूजा और अपराजिता के पौधे की पूजा करना शुभ माना जाता है। तो आइए जानते हैं विजयदशमी के दिन शमी वृक्ष की पूजा कैसे करें।
घर में जिस स्थान पर आपको शमी वृक्ष की पूजा करना है, उस स्थान को अच्छे से साफ करके गोबर से, हल्दी से या गेरू से लेपन कर दें। यहाँ मैंने गेरू का गोल घेरा बना लिया है। अब इसके बाद आटे से अष्टदल कमल बनाऊंगी। आप अपने यहाँ भी जिस विधि से चौक पुरते हैं उसी विधि से चौक पुर लें। रामायण काल में भी राम जी ने लंका विजय से पहले शमी वृक्ष की पूजन किया था और विजयी हुए थे। इस कारण से विजयदशमी के दिन शमी वृक्ष के पूजन का महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है।
यहाँ मैंने चौक पूर लिया है। अब शमी के पौधे के गमले को इस चौक के ऊपर मैं रख दूंगी।
पूजा करने से पहले शमी के पौधे के गमले को भी अच्छी तरह से साफ कर लें। हो सके तो गमले को पेंट कर लें। सबसे पहले हम शमी के पौधे में जल अर्पित करेंगे। दशहरे के दिन शमी वृक्ष में जल अर्पित करने का भी विशेष महत्व होता है।
शमी के पौधे के पास ही ज़मीन में थोड़ा सा अक्षत पुष्प रखकर हम दीपक को विराजमान करेंगे और दिए को प्रज्वलित कर लेंगे। ध्यान रहे कि शमी के पौधे के नीचे जो दिया जलाया जाता है वह लंबी बाती देसी घी का दिया जलाया जाता है। अब इसके बाद वस्त्र के रूप में यहाँ मैंने लाल चुनरी ली है, इसको मैं शमी के पौधे पर इस तरह से पहना दूंगी। उसके बाद कलावा को भी इस तरह से शमी के पौधे में लपेट दूंगी। शमी के पौधे के गमले पर भी कलावा बांध देंगे। शमी के पत्ते भगवान भोलेनाथ के अलावा भगवान गणेश जी को भी समर्पित किए जाते हैं। कहा जाता है शिव जी को शमी पत्र समर्पित करने से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इसके बाद शमी के पौधे पर हम रोली से और हल्दी से तिलक करेंगे। गमले पर भी हम रोली से इस तरह चारों ओर तिलक कर देंगे। रोली समर्पित करने के बाद शमी वृक्ष पर अब हम हल्दी से तिलक करेंगे। यदि आप शनि दोष से परेशान हैं और शनि दोष से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आपको प्रतिदिन शमी वृक्ष की पूजा करनी चाहिए। इसके अलावा शमी वृक्ष के नीचे हनुमान चालीसा का पाठ करने से सभी तरह की परेशानियां दूर हो जाती हैं। अब हाथ में अक्षत को इस तरह से लेकर हम अक्षत समर्पित करेंगे। दीपक पर भी हल्दी और कुमकुम से हम तिलक कर देंगे। इसके बाद हम पुष्प अर्पित करेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने इस प्रकार से पुष्प अर्पित कर दिया है। महाभारत में पांडवों ने 12 वर्ष के वनवास के बाद एक वर्ष के अज्ञातवास में अपने सभी अस्त्र शस्त्र को शमी वृक्ष के नीचे छुपाए थे और कुरुक्षेत्र के युद्ध में जाने से पहले शमी वृक्ष की पूजा की थी। इसी कारण से आज के दिन शमी वृक्ष के नीचे जो भी अस्त्र शस्त्र, किताब, पेन रख कर पूजा करने का विधान है। यहाँ पर मैं सबसे पहले एक लाल कपड़ा बिछाकर एक किताब, एक पेन और एक औजार के रूप में एक चाकू रखकर पूजा करूँगी।
इन सभी पर हम सबसे पहले हल्दी से, रोली से तिलक करेंगे और उसके बाद अक्षत समर्पित कर कर पुष्प समर्पित करेंगे। इन सभी पर हम इस प्रकार से अक्षत समर्पित करेंगे। अब समी के पौधे में एक पान के पत्ते पर एक लौंग और एक इलायची रखकर समी के पौधे को अर्पित करेंगे। इससे घर में बरकत आती है और घर में सुख शांति बनी रहती है। आखिरी में भोग के रूप में मैं खील बतासे चढ़ाऊँगी। जो भी आपके यहाँ भोग के रूप में अर्पण होता है समी के वृक्ष में, वह आप अर्पण करें। भोग अर्पण करने के बाद धूप दीपक दिखाएंगे। आज के दिन समी के वृक्ष की परिक्रमा करने का बहुत ही अधिक महत्व है। आज के दिन पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन समी के वृक्ष की परिक्रमा की जाती है। परिक्रमा करने के बाद हम धूप दीपक दिखाकर आरती करेंगे और आरती करने के पश्चात पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना करेंगे।
अंत में हाथ जोड़कर शमी वृक्ष के पास अपनी मनोकामना कहें और संकटों से छुटकारा दिलाने के लिए प्रार्थना करें।
इस प्रकार हमारी शमी वृक्ष की पूजा संपन्न होती है। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताया गया शमी वृक्ष की पूजा विधि का यह वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।